नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रंजीत और आप देखना शुरू कर चुके हैं बिहार के संविदा कर्मियों का लोकप्रिय network news 444 news network. तो दोस्तों, एक बार फिर आपका हमारे चैनल में स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है। तो दोस्तों, आज हम शाम की 20 बड़ी खबरों से आपको अवगत कराएंगे। इन खबरों में हम शामिल करना चाहेंगे बिहार के wardsadsya, बिहार के wardsachiv, मुखिया जी और बिहार के तमाम संविदा कर्मियों से संबंधित जो मुख्य अपडेट है उसे हम आपको बताने का काम करेंगे। साथ ही दोस्तों, आज की जो क्या प्रमुख हलचल रही, क्या प्रमुख खबरें रही, पहले आपको उससे अवगत कराते हैं। कुछ हेडलाइंस हम आपको बताते हैं, उसके बाद जो है कि खबरों में आगे बढ़ेंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सभी स्कूल कॉलेज कोचिंग 21 जनवरी तक बंद रहेंगी, लेकिन परीक्षाएं जो हैं अपने तय समय पर होती रहेंगी। ऐसा कोरोना गाइडलाइंस है। कोरोना को ध्यान में रखते हुए ऐसा जो है कि निर्णय सरकार के द्वारा लिया जा चुका है, जिसके तहत आपको जो बता दें कि रात्रि कर्फ्यू भी लागू किया गया है, जो शाम को रात्रि 8 बजे से लेकर सुबह 5 बजे तक जो है कि पाबंदियां लगा दी गई है। सरकार ने सभी कार्यालयों में उपस्थिति में भी नियम बनाए हैं, जिसमें 50% कर्मचारियों को ही कार्यालय में जाना है। तो आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। जातीय जनगणना की वजह से यदि संकट में आती है सरकार तो नीतीश का देंगे साथ। जगदानंद सिंह जो राष्ट्रीय जनता दल के प्रदेश अध्यक्ष हैं, उनका यह बयान है। उन्होंने बताया है कि जातीय जनगणना जो चूंकि बिहार के सभी राजनीतिक दलों की एकजुटता है कि जो जनगणना होने वाली है उसे जातीय स्तर पर कराया जाए, किंतु केंद्र सरकार जो है कि जातीय जनगणना के लिए कह चुकी है कि यदि राज्य सरकारें चाहे तो वह अपने बूते जातीय जनगणना करवा सकती है। चूँकि भाजपा जो है कि केंद्र में है और ऐसे में नीतीश सरकार पर जो है कि संकट खड़ा हो सकता है। तो जगदानंद सिंह का कहना है कि यदि भाजपा सरकार से समर्थन वापस लेती है तो राष्ट्रीय जनता दल जो है वह नीतीश सरकार को सपोर्ट करेगी, समर्थन देगी। लेकिन चूंकि जातीय जनगणना पर सभी दलों की एकजुटता है तो जातीय जनगणना होनी चाहिए। राजद पहले से ही साथ, जगदा बाबू को धन्यवाद। उपेंद्र कुशवाहा का प्रतिक्रिया इस जो है कि बात पे आया है, इस बयान पे आया है। उपेंद्र कुशवाहा ने बयान दिया है। जदयू संसदीय बोर्ड के राष्ट्रीय अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा ने कहा कि जातीय जनगणना के सवाल पर राजद पहले से ही नीतीश के साथ है। सभी दलों का समर्थन मुख्यमंत्री को प्राप्त है। मुख्यमंत्री ने प्रधानमंत्री से मुलाकात कर अपनी बात रखी है। राजद के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह का बयान आया है, इसके लिए उन्हें हम धन्यवाद देते हैं। तो उपेंद्र कुशवाहा के तरफ से भी धन्यवाद दिया गया है। तो खबरों में आगे बढ़ते हैं।
इस महीने राज्य में पड़ेगी सामान्य से अधिक ठंड, कई जगह बूंदाबांदी। तो स्थिति तो लगभग सबके सामने है। ठंड तो जो है कि काफ़ी पड़ ही रही है। ठंड का इतना जो है कि प्रभाव बढ़ चुका है कि अब घरों में भी ठंड लगना शुरू हो चुका है, बाहर निकलना मुश्किल हो चुका है। ऊपर से जो है कि कोरोना का कहर है। तो यहाँ जो है कि बताया जा रहा है मौसम विभाग के तरफ से कि इस माह जो है कि ठंड बहुत अत्यधिक पड़ने वाली है और बूंदाबांदी भी होने वाली है। नियुक्ति में दे आरक्षण का लाभ, हाई कोर्ट ने फिर एक बार सरकारों को बताया है। हाई कोर्ट के जो है कि जज हैं, पटना राज्य के स्कूलों में शारीरिक शिक्षक तथा स्वास्थ्य अनुदेशकों की होने वाली नियुक्ति मामले में पिछड़ा और अति पिछड़ा वर्ग के पुरुष अभ्यर्थियों को आरक्षण नीति का लाभ मिलना चाहिए, ऐसा जो है कि कोर्ट ने विस्तृत रूप से बताया है। पंजाब की घटना पर कड़े होंगे फैसले केंद्र। यहाँ जो है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ जो घटना घटित हुई थी, फ्लाई ओवर पर जो उनका काफिला रुका था, जिसमें एसपीजी ने मोर्चा संभाला था और बाकी जो है कि राज्य सरकार जो है कि कन्नी काट कर चन्नी की सरकार ने इन्हें मुसीबत में डालने का काम किया था। तो अब चन्नी की सरकार जो है कि मुसीबत में आने वाली है, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा जो है कि अभी फिलहाल जो है कि राज, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से मुलाकात किया गया है और इस मुलाकात में जो है कि पंजाब की घटना पर जो है कि अवगत कराए हैं रामनाथ कोविंद को नरेंद्र मोदी जो है कि स्वयं मिले हैं और उन्हें सारी बात बताई है कि किस तरह से राज्य सरकार उनके साथ जो है कि वहाँ व्यवहार की हुई थी। तो इस तो ठंड के इस मौसम में हार्ट अटैक और ब्रेन स्ट्रोक के मामले काफ़ी बढ़ गए हैं और इसके संबंध में जो है कि बताया जा रहा है बिहार स्वास्थ्य समिति के तरफ से जो निकल कर आ रहा है कि चार लोगों का मौत हार्ट अटैक और ब्रेन स्ट्रोक से हो चुका है। तो हम आप एक बार फिर आप लोगों को सतर्क करना चाहेंगे कि ठंड के इस मौसम में जो है कि बच बचाव का पूरा साधन रखें, ठंड से बचने का प्रयास करें। होटल मगध ग्रांट के मालिक और मैनेजर हुए गिरफ्तार। तो यह सब मामला है। जाली नोट मामले में दस साल का कारावास और जुर्माना लगाया है कोर्ट ने। तो जाली नोट के कारोबारियों पर यहाँ जो है कि कहर टूटा है, कानून का डंडा चला है। कोरोना से दो मौतें हुई है पटना में, चौंतीस डॉक्टर संक्रमित हैं। आज कोरोना पीड़ितों के घर पहुंच रही है दवाई। यहाँ को स्वास्थ्य विभाग ने जो है कि डाक विभाग के माध्यम से कोरोना का किट तैयार किया है, जो कि सभी मरीजों के घर पर पहुंचाया जा रहा है ताकि उनका इलाज घर पर ही हो सके। सुसाइड का लाइव वीडियो बनाया और फांसी पर झूल गया। ऐसे ऐसे लोग हैं। मामा ने बेटे को घर भेजकर फंदे से उतरवाया। यह क्या न्यूज़ है।
नई गाइडलाइन का पहला दिन सड़क पर उतरी पुलिस, नाइट कर्फ्यू का बना सन्नाटा। तो यहाँ ज़्यादातर जो खबरें हैं वह कोरोना से संबंधित ही हैं। तो आइए अब कुछ खबरें जो संविदा कर्मियों से हैं वह भी आपको बताते हैं। कुछ वार्ड सदस्य लोगों के लिए जो खबर है, वार्ड सदस्य को यहाँ झटका लग रहा है, मुखिया और वार्ड सदस्य के लिए बुरी खबर है, उसे भी आपको अवगत कराएंगे। ग्राम कचहरी सचिवों के लिए एक अच्छी पहल सरकार ने, सरकार के एक पदाधिकारी जो प्रखंड पंचायत राज पदाधिकारी हैं सुगौली के, उनके तरफ से आया है, उसके संबंध में आपको बताते हैं। टोला सेवक और जो है कि बिहार के अन्य samvidakarmi हैं, इन लोगों का फाइल पर जो है कि हस्ताक्षर होते होते कोरोना आ गया। तो यह सारी खबर आपको हम अपडेट करते हैं। तो आप वीडियो को अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। तो वार्ड सदस्यों के लिए सबसे दुखद खबर यह है कि अभी जो है कि पंचायती राज विभाग के नज़र हुसैन जो उप सचिव हैं, उन्होंने पत्र जारी करके जीपीडीपी के तहत सबका साथ सबका विकास जो भारत सरकार ने एक योजना शुरू की थी, जिसके लिए पिछले दिनों से आम सभा की शुरुआत करने का आदेश जो है कि राज्य सरकार के पंचायती राज विभाग से सभी को मिल गया था और इसका आम सभा भी लगभग पूरे राज्य में पहला आम सभा, दो आम सभा करना था, जिसमें पहला आम सभा संपन्न हो चुका था और योजना की राशि की निकासी वार्ड सचिव खाते से करते उनके खाते में रुपया जाता, इससे पहले ही कोरोना ने पानी फेर दिया है मुखिया और वार्ड सचिव के ऊपर। और राज्य सरकार जो है पंचायती राज विभाग के उप सचिव नजर हुसैन ने सभी डीएम को पत्र लिखकर तत्काल प्रभाव से जीपीडीपी की जो आम सभा हो रही थी उसको स्थगित कर देने का और उसमें आगे कार्रवाई नहीं करने का पत्र जारी कर दिया है। वह पत्र हमारे पास है, हम पत्र कितना डालें डिस्क्रिप्शन में, लेकिन यह एकदम सटीक खबर है, हम दिखाने का प्रयास करेंगे पत्र को। और दूसरी खबर हम यहाँ आपको देने वाले हैं कि यहाँ जो है कि पूर्वी चंपारण जिले के सुगौली प्रखंड के प्रखंड पंचायत राज पदाधिकारी के द्वारा जिला पंचायत राज पदाधिकारी को एक पत्र लिखा गया है, जिसमें दिशा निर्देश की मांग करते हुए कहा गया है कि चूंकि ग्राम कचहरी के खातों के संचालन की नियमावली जो वर्ष 2007 में बनी थी, उस नियमावली के अनुसार उप सरपंच और सरपंच के संयुक्त हस्ताक्षर से खाता का संचालन किया जाता है, जिसमें निम्नलिखित त्रुटियां और बाधा उत्पन्न होती है। पहला, समय पर राशि का निकासी नहीं हो पाता है। दूसरा, अंकेक्षण में जो है कि गड़बड़ी हो जाती है, समय पर अंकेक्षण नहीं होता है, जिससे जो है कि उपयोगिता प्रमाण पत्र लंबित रह जाता है। और तीसरा सबसे बड़ी खामी है कि उप सरपंच और सरपंच में विवाद उत्पन्न हो जाने के चलते राशि का सदुपयोग नहीं होता है। यहाँ अनुशंसा किए हैं जो है कि प्रखंड पंचायत राज पदाधिकारी की ग्राम पंचायत के मुखिया और पंचायत सचिव जिस तरह से खातों का संचालन करते हैं, उसी प्रकार सरपंच और कचहरी सचिव के साथ भी संयुक्त हस्ताक्षर से खातों का संचालन का नियमावली बनाना ही राजहित में होगा।
तो यह जो खबर है सुगौली प्रखंड जो पूर्वी चंपारण जिले के प्रखंड पंचायत राज पदाधिकारी के द्वारा एक साहसिक कदम उठाया गया है, उसके संबंध में हम आपको बता रहे हैं। अब अंतिम खबर आपको बताते हैं कि देखिए बिहार के अन्य संविदा कर्मियों पर जो है कि फैसला विकास आयुक्त को लेना था, जिसमें जो है कि अवर्गीकृत कर बहुत सारे कर्मी थे जिन्हें ईपीएफ और पेंशन का लाभ नहीं मिलता है, उन सारे लोगों को लाभ मिलना शुरू हो जाता क्योंकि उनका मानदेय में वृद्धि हो जाती और मानदेय का एक जो है कि लेवल तय हो जाता जिसके तहत जो है कि सभी लोग उस दायरे में आ जाते। लेकिन यहाँ जो है कि कोरोना ने सभी के जो है कि कार्यों पर पानी फेर दिया है और चूँकि राज्य में कोरोना गाइडलाइन जारी हो गया है जो कि विकास आयुक्त पर भी प्रभावी है, तो विकास आयुक्त से हमारे सूत्रों ने संपर्क किया तो उनके द्वारा बताया गया कि अब कोरोना काल समाप्त होने के बाद ही इस पर कोई कार्रवाई होगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय संविधान, जय बिहार।